हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। हम लोग CLC के प्लेटफॉर्म से आज स्टडी करने जा रहे हैं DCM थर्ड, और ऑथराइज तरीके से देखा जाए तो बायोलॉजी का ये फर्स्ट DCM है, खासतौर से बॉटनी का। तो इसमें हमारे पास 120 क्वेश्चन होंगे और इसमें अपना जो टॉपिक है वो साइटोलॉजी है, सेल बायोलॉजी, प्लस इसमें बायोमोलिक्यूल के क्वेश्चंस भी हमें डिस्कस करने को मिलेंगे। बढ़िया एनसीईआरटी बेस्ड पेपर है, नो डाउट आपने एंजॉय किया होगा पेपर को। और उसके बाद अगर कोई डिस्कशन बाकी है, कोई कंफ्यूजन है, कोई डाउट है, तो हम लोग इसके लिए इस डिस्कशन में इन्वॉल्व हों और इसको ठीक से एनालिसिस करें, समझें। ओके, फर्स्ट क्वेश्चन हम लोग स्टडी करते हैं। कंसिडर द फॉलोइंग फैक्ट्स। ठीक है, क्या है निशेल कण, निशेल पार्टिकल। ऑब्वियसली याद हो तो साइटोकाइनस जो नर्व सेल होती है उसका जो साइटॉन रीजन होता है उसमें आरईआर से जो फ्रेगमेंट्स होते हैं, आरईआर के जो मॉडिफाइड स्ट्रक्चर्स होते हैं, उन्हें हम निसेल पार्टिकल कहते हैं, जो यहाँ प्रोटीन का फॉर्मेशन करते हैं। प्रिपेयर कंपार्टमेंट इन साइटोप्लाज्म। अपनी जो मेम्ब्रेन है, मेम्ब्रेनस सेल ऑर्गेनेल है खासतौर से, जैसे यहाँ न्यूक्लियस की प्रेजेंस है। अब न्यूक्लियस में अपन देखते हैं कि ईआर खास तौर से सेल मेम्ब्रेन और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन तक कनेक्ट होती है। तो यहाँ खास तौर से देखा गया है, एनसीईआरटी ने लिख रखा है इंट्राल्यूमिनल, इसे ये ल्यूमिन रीजन है या हम कहें तो इंट्रासिस्टर्नल रीजन, और एक होता है एक्स्ट्रा सिस्टर्नल रीजन। तो इंट्रा ल्यूमिनल ये स्ट्रक्चर कंपार्टमेंट ऑफ ईआर है ना, और ये ईआर का आउटर सरफेस है। तो ये जो साइटोप्लाज्म देख रहे हैं हम लोग, ये ये एक्स्ट्रा है, ठीक है ना, ये अपने लिए एक्स्ट्रा हो जाएगा। और ये जो स्ट्रक्चर है ये हम क्या कहेंगे, साइटोप्लाज्म। तो साइटोप्लाज्म में इसने कंपार्टमेंट किए। सपोज यहाँ पर अदर सेल ऑर्गेनेल भी होती है तो वो भी कंपार्टमेंट करती है। एक बढ़िया क्वेश्चन है, एक कंसेप्ट याद रखना कि प्रोकैरियोटिक सेल का जो साइटोप्लाज्म होता है उसमें कंपार्टमेंट नहीं होते because they lack of membranous cell organelle, while eukaryotic cell have compartment due to presence of membranous cell organelle. तो यहाँ एक ऐसा सेल ऑर्गेनेल है जो कंपार्टमेंट बना सकता है, net like structure in cytoplasm. तो ये जालनुमा संरचना है, इसलिए हम इसे कायदे से देखा जाए तो ये जो सारे कंसेप्ट हैं ये ईआर के लिए जा रहे हैं। और ईआर की प्रेजेंस एंडोप्लाज्म में होती है, मतलब साइटोप्लाज्म में इनर सरफेस पर होती है, इनर साइड में होती है, इसलिए हम इसे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, रेटिकुलम इसलिए कहते हैं क्योंकि नेट लाइक स्ट्रक्चर होता है।
तो ये जो अपने लिए आंसर राइट बनना है वो अपने लिए सेकंड करेक्ट आंसर बन जाता है, ठीक है। तो ये माइटोकॉन्ड्रिया के लिए नहीं है क्योंकि ईआर से ही निसेल पार्टिकल बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं। Prokaryotic, prokaryotes represent similarity and dissimilarity with eukaryote on the following basis respectively. इसमें हमें ये देखना है कि प्रोकैरियोट यूकैरियोट के साथ में किस तरीके से सिमिलरिटी और डिसिमिलरिटी शो करते हैं। ऐसा ऑप्शन देखना है जिसमें सिमिलरिटी भी हो और डिसिमिलरिटी भी हमें नजर आए। तो सेल मेम्ब्रेन के बेसिस पर प्रोकैरियोट सिमिलरिटी शो करते हैं, नो डाउट। हाँ, फ्लैजेला के ऊपर वो डिसिमिलरिटी शो करते हैं। एनसीईआरटी में बिल्कुल क्लियर कट लिख रख, रखा है, इसीलिए फ्लैजेला वाले हिस्से में कहा जाता है कि यूकैरियोट के जो फ्लैजेला होते हैं वो ट्यूबुलिन से बने हैं, नाइन प्लस टू रेशियो पाया जाता है, जबकि प्रोकैरियोट के रेस्पेक्ट में ये फ्लैजेलिन से बने हैं और नाइन प्लस जीरो या नाइन प्लस टू जो रेशियो है वो एब्सेंट होता है। तो क्लियरली हमारे लिए आंसर फर्स्ट ही बन जाता है। हम अदर ऑप्शन पर भी बात कर लेते हैं। कोशिका भित्ति, कोशिका झिल्ली। देखो कोशिका भित्ति डिसिमिलरिटी हो सकती है, लेकिन रेस्पेक्टिवली बात करिए तो ये सिमिलर फीचर्स होना चाहिए। आ, आपका माइटोकॉन्ड्रिया सिमिलरिटी शो नहीं करेगा, आपका प्लास्टिड सिमिलरिटी शो नहीं करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अब ये क्वेश्चन है थर्ड, सेलेक्ट मिसमैच्ड पेयर, है ना। Crossing over pachytene, dissolution of synaptonemal complex. तो सिनेप्टोनम ये तो यहाँ क्रॉसिंग ओवर ठीक है, सही है, बिल्कुल सही है। डिसोल्यूशन डिप्लोटीन में सही है, ट्रांजिशन टू मेटाफेज डाइकाइनेसिस सही है। रिकॉम्बिनेज आपको चाहिए पैकिटीन में, कहाँ चाहिए? इस जगह, इस जगह नहीं चाहिए। तो ये मिसमैच्ड पेयर आपके लिए हो जाता है, है ना। Consider the following statement, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। Golgi body concentrically arranged near the nucleus of cytoplasm. देखो ये है सेल, सेल में यहाँ न्यूक्लियस हम मान लेते हैं, तो गोल्जी बॉडी की जो प्रेजेंस होती है, गोल्जी बॉडी न्यूक्लियस के चारों तरफ कॉन्सेंट्रिकली अरेंज होते हैं, सेंटर बनाते हैं न्यूक्लियस का और साइटोप्लाज्म में चारों तरफ वो अरेंज होते हैं, तो कॉन्सेंट्रिकली अरेंज होते हैं। ये बिल्कुल सही अपने लिए जा रहा है। गोल्जी का है कोशिका द्रव्य में केंद्र के पास सकेंद्रीय रूप में व्यवस्थित होते हैं, बिल्कुल सही है। Protein release from trans face, Golgi body का जो ट्रांस फेस होता है सिस फेस होता है, सिस फेस पर मटेरियल आता है और ट्रांस से वो फर्दर एक्सक्रीशन के लिए या इंट्रासेलुलर टारगेट्स के लिए वो रिलीज होता है। Of the Golgi body prepare in ribosome of RER. बिल्कुल एनसीईआरटी ने कह रखा है कि वो सभी मटेरियल खासतौर से प्रोटीन जो आरईआर में बनाए जाते हैं या ईआर में बनाए जाते हैं उन्हें गोल्जी बॉडी मॉडिफाई करता है। तो ये हमारे लिए दोनों ही करेक्ट स्टेटमेंट बन रहे हैं, तो इसलिए हमारे लिए जो राइट आंसर बनेगा First and second both are correct, तो थर्ड हमारे लिए करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं। The molecule in the membrane provide selective permeability of the cell membrane. Cell membrane के अंदर जो चयनात्मक पारगम्यता है वो करेक्टर कौन देता है? तो वो वास्तव में देता है हमारे लिए प्रोटीन। क्यों? क्योंकि लिपिड क्या देता है? लिपिड देता है फ्लेक्सिबिलिटी। लिपिड प्रोवाइड करता है सेमी फ्लूइड नेचर, है ना। लिपिड प्रोवाइड प्रोवाइड करता है क्वासी नेचर, अर्ध तरल अर्ध ठोस प्रकृति। तो हमारे लिए प्रोटीन करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट <coughs> में बात करते हैं, following cell organelle is not include as a endomembrane system. तो एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में हम उन सभी सेल ऑर्गेनेल को रखते हैं कि जिनके फंक्शन कोऑर्डिनेट होते हैं, जिनमें फंक्शन समन्वय होता है। जैसे अपनी ईआर है, गोल्जी कॉम्प्लेक्स है, लाइसोसोम है, इन्हें खास तौर से एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में माना जाता है क्योंकि इनका एक फंक्शन है। लाइसोसोम के जो हाइड्रोलाइटिक एंजाइम है, खासतौर से प्रोटीन, उन्हें वास्तव में बनाया जाता है आरईआर पर, उनको मॉडिफाई किया जाता है गोल्जी बॉडी में, और इस तरीके से तीनों ही एक विशेष फंक्शन के लिए कोरिलेट करते हैं, कोऑर्डिनेट करते हैं, इसीलिए इनको रखा गया है। इसके साथ साथ वैक्यूल को भी रखते हैं, लेकिन इसमें नहीं रखे जाते हैं वो है माइटोकॉन्ड्रिया, प्लास्टिड एंड पेरोक्सिसोम। तो इसी पर अपने दो तीन क्वेश्चंस फ्रेम किए गए हैं। तो यहाँ ईआर होगा, गोल्जी बॉडी होगी, लाइसोसोम होगा, लेकिन प्लास्टिड नहीं होगा। प्लास्टिड को एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में इंक्लूड नहीं करते, प्लास्टिड, माइटोकॉन्ड्रिया एंड पेरोक्सिसोम। तो ये कभी भी आपके सामने क्वेश्चन आ सकता है। Next, consider the following term: cell growth, endocytosis, cell division, secretion, cell interaction. बिल्कुल सही है। Above the above term relate with following. उपरोक्त शब्द निम्न से संबंधित है, तो वो क्या है? Quasi fluid nature of membrane. Cell wall का ऐसा कोई नेचर होता नहीं है, सॉलिड नेचर मेम्ब्रेन का कभी भी नहीं होता। फर्स्ट सेकंड आपका हो नहीं सकता। करेक्ट आंसर हमारे लिए जा रहा है फर्स्ट। बढ़िया क्वेश्चन है, पॉसिबल क्वेश्चन है। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में बात करते हैं DNA replication and centriole duplication during cell cycle found in. ये दोनों ही process two C modify in four C, याद है? Two C modify in four C. Two C, C का मतलब होता है amount of DNA presence in a genome. तो यहाँ एक डिप्लॉयड सेल की बात करी जाती है। डिप्लॉयड सेल में जितना डीएनए होता है वो सी डबल हो जाता है, और ये डबल होता कहाँ है? जहाँ डीएनए रेप्लिकेशन होगा। तो इसका मतलब है एस फेज में ये सारा वर्क कंडक्ट होता है, ठीक है। तो ये बढ़िया क्वेश्चन है, एनसीईआरटी में है, बाकी कोई आंसर इसका है ही नहीं, तो आपके लिए सेकंड करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं। Cell organelle help in cell division by spindle fibre formation, centrosome के लिए करेक्ट आंसर ये बनता है, बाकी इसमें कोई पॉसिबिलिटी अदर की है ही नहीं, ठीक है। आजकल ट्रेंड भी कुछ ऐसे ही चल रहा है, सिंगल चॉइस क्वेश्चन है, उसमें हाँ, मतलब ज़्यादातर क्वेश्चन ऐसे ही आते हैं उसमें एक ही आंसर होता है, ज़्यादा रिलेटिव या मोर करेक्ट कम ही दे रहे हैं, तो फेयरली उसी टाइप, टाइप से हम लोग क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। A phase in prophase represent the transition to metaphase. Transition to meta, NCERT में बिल्कुल लास्ट में लाइन में लिखा है, डाइकाइनेसिस में जाके अपन देखेंगे तो लास्ट लाइन से उससे पहली वाली जो लाइन है उसमें लिखा है कि diakinesis include as a transition to metaphase, है ना। तो वो कौन है? डाइकाइनेसिस, सेकेंड करेक्ट आंसर बनता है। ये प्रोफेज फर्स्ट की सब फेजेज हैं, उसमें ये बात एनसीईआरटी में लिखी है। नेक्स्ट चलते हैं, ये बढ़िया है। ये अभी देखो एनसीईआरटी में सीधे सीधे क्वेश्चन ये नहीं है, लेकिन पिछले दो साल में ही ये क्वेश्चन NEET में बन चुका है, तो हमारे लिए फर्ज बनता है कि ये क्वेश्चन हमें बिल्कुल दिमाग में सेट होना चाहिए, है ना। पी का मतलब होता है पेटाइट, इसलिए ये शब्द ही लिख दिया। पेटाइट का मतलब होता है छोटा, पेटाइट का मतलब होता है एक छोटी भुजा है और एक बड़ी भुजा है, बड़ी भुजा को क्यू कहा गया था। तो ये जो कंसेप्ट है ये एक्चुअली हमें एक मेटासेंट्रिक के बाद में जो सब मेटासेंट्रिक होता है, कौन सा होता है? सब मेटासेंट्रिक। इसमें एक छोटी पी आर्म है और ये अपने लिए कौन सी आर्म है? क्यू आर्म। तो इस तरीके से सब मेटासेंट्रिक इसका करेक्ट आंसर है। रिसेंटली NEET में बन चुका है, तो हमारे लिए ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम प्रोटीन। देखो खास तौर से मैंने आपको यहाँ समझाने की कोशिश की है, इसलिए ब्रैकेट में प्रोटीन भी रख दिया है। हाइड्रोलाइटिक एंजाइम, एंजाइम का मतलब प्रोटीन, एकमात्र ऐसा एंजाइम है रेबुलोज, वो सॉरी कौन सा, राइबोजाइम, जो कि आरएनए से बना है, वो एकमात्र ऐसा नेचर का एंजाइम है जो प्रोटीन से नहीं बना है, अदरवाइज सारे एंजाइम प्रोटीन से बने होते हैं। तो अपना देखा जाए तो लाइसोसोम बनता किससे? गोल्जी बॉडी से। तो उसके लिए जो प्रोटीन बनाई जाएगी वो कौन बनाएगा? आरईआर बनाएगा ओबियसली। आरईआर से वो प्रोटीन आएगी गोल्जी बॉडी में, गोल्जी बॉडी फिर ट्रांसफेज से लाइसोसोम को बना देगी, है ना। तो ये बात है। Lysosome activated acidic medium five pH माना जाता है, बट they prepare by, लेकिन बनाए कहाँ जाते हैं? हाइड्रोलाइटिक एंजाइम, तो आरईआर से बनते हैं। बढ़िया क्वेश्चन है, हमें ध्यान रखना चाहिए इस पर, है ना। नेक्स्ट चलते हैं। The two sub unit of ribosome remain united और क्रिटिकल लेवल, ये बढ़िया क्वेश्चन है। ये एक्चुअली जब हम मिनरल्स पढ़ते हैं तो वहाँ एम जी, एम जी की लास्ट लाइन आप जाके देखना, वहाँ पर ये लिखा है कि एम जी, अ, दोनों जो राइबोसोम के सब यूनिट होते हैं उसमें एसोसिएशन के लिए रिक्वायर्ड होता है। ये बात कही जाती है कि point zero zero one M M G concentration required for association of both sub unit, दोनों सब यूनिट को जोड़ने के लिए अगर कहा जाता है कि दस गुना बढ़ जाए तो ये डायमर में बन जाते हैं। अगर इससे कंसंट्रेशन कम हो जाए तो ये दोनों यूनिट सेपरेट भी हो जाती है। तो कहने का मतलब ये कि एमजी राइबोसोम की स्ट्रक्चर बनाने के लिए, छोटी और बड़ी यूनिट को जोड़ने के लिए हमारे लिए जरूरी एलिमेंट है, तो इसके लिए थर्ड करेक्ट आंसर बनता है। Next, mitotic spindle is mainly composed of tubulin, इसको सीधे याद ही रखना है आपको, थर्ड इसका करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं स्प्लिटिंग ऑफ सेंट्रोमियर। बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन है। स्प्लिटिंग ऑफ सेंट्रोमियर्स, स्प्लिटिंग का मतलब क्या है कि ये कोई एक क्रोमोसोम है सपोज, ठीक है, दिस इज ए क्रोमोसोम, दो डॉटर सिस्टर क्रोमेटिड, इनका यहाँ से ब्रेकडाउन होना है, है ना। तो ये जब ब्रेकडाउन होंगे तो हमें ये इस तरीके से नजर आएंगे, एक सिस्टर क्रोमेटिड ये है और दूसरा सिस्टर क्रोमेटिड ऐसे, तो इसको हम कहते हैं स्प्लिटिंग। यहाँ सेंट्रोमियर स्प्लिट होता है, ये जो पॉइंट है ये स्प्लिट होता है, ये होता कहाँ है, तभी सिस्टर क्रोमेटिड एक दूसरे से अलग होते हैं। नंबर वन, एनाफेज माइटोसिस में होगा, बिल्कुल सही करेक्टर है, लेकिन एनाफेज फर्स्ट में नहीं होगा क्योंकि यहाँ होमोलोगस क्रोमोसोम जो होते हैं ना, मैटरनल पैटर्नल, वो सेपरेट होते हैं, वहाँ क्रोमेटिड सेपरेट नहीं होते, सिस्टर क्रोमेटिड रिमेन एसोसिएट होते हैं, इसलिए डायड के फॉर्म में पोल्स की ओर जाते हैं, है ना। तो नेक्स्ट है हमारे लिए एनाफेज ऑफ मियोसिस, बिल्कुल सही है। यहाँ एक बार क्रोमोसोम से जो सिस्टर क्रोमेटिड है उन्हें सेपरेट करने का काम किया जाता है। तो हमारे लिए करेक्ट ऑप्शन इसमें दो बनते नजर आ रहे हैं, फर्स्ट एंड थर्ड। तो फर्स्ट एंड थर्ड हमारे लिए करेक्ट आंसर बनता है, तो इसका मतलब हमारे लिए फोर्थ करेक्ट आंसर बन रहा है। ओके, नेक्स्ट चलते हैं। If you remove the fimbriae, ये फिम्ब्री को आप रिमूव कर दो, फिम्ब्री कहाँ है, ये बैक्टीरिया, बैक्टीरिया में फ्लेजिला है, फ्लेजिला पर आ, हमें पिलाई भी मिलते हैं, लेकिन ये जो संरचना है इन्हें हम फिम्ब्री कहते हैं। ऐसे bristle like structure, bristle like structure का काम होता है to provide attachment of bacteria with host और एनी सबस्ट्रेटम ड्यूरिंग स्ट्रीमिंग कंडीशन। धारा प्रवाह जब चल रहा होता है तब किसी आधार से जुड़ने में या भोजन जब ग्रहण करना है तो परपोषी कोशिका से जुड़ने में मदद करता है। तो इसका काम है अटैचमेंट, इसका काम है ट्रांसपोर्ट, ट्रांसलोकेशन ऑफ डीएनए, और इसका काम है लोकोमोशन। तो इन पर तीनों पर अक्सर क्वेश्चन बनते हैं। तो अटैचमेंट, अटैच्ड विद होस्ट, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर बनता नजर आ रहा है, ठीक है। परपोषी कोशिका से नहीं जुड़ सकते क्योंकि आपने यहाँ से रिमूव कर दिए, रिमूव करोगे तो ये करेक्टर इनका खत्म हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर आपके लिए सेकंड ही बनेगा। नेक्स्ट चलेंगे, होमिनिस सेलुला ई सेलुला, बढ़िया एनसीईआरटी में लिखा है और ज्यादातर ये क्वेश्चन बन भी रहा है। तो ये रुडोल्फ विर्चो है, हमें सीधे इनको याद रखना है। थर्ड इनके लिए करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे लिए ये क्या, ये without membranous cell organelle use to prepare basal body. Basal body का मतलब क्या, ऐसे अपना ये सपोज एक क्लेमाइडोमोनास है, ठीक है, यहाँ बेसल बॉडी होती है इस तरीके से। इन बेसल बॉडी का फॉर्मेशन अपना सेंट्रियोल करता है, क्या, सेंट्रियोल, और दो सेंट्रियोल मिलकर क्या बनाते हैं, एक सेंट्रोसोम। तो ये हमारे लिए करेक्ट आंसर बन जाएगा थर्ड। इसे हम बेसल, ये फ्लेजेला हो गया, क्या हो गया, फ्लेजेला, क्लियर। ऐसे नेक्स्ट चलते हैं। Protein of the membrane can classify, बढ़िया एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, ईज ऑफ एक्सट्रैक्शन, उन्हें कितनी आसानी से मेम्ब्रेन से निकाला जा सकता है, क्योंकि प्रोटीन वहाँ दो तरीके की होती है, एक इंट्रिंसिक प्रोटीन होती है, एक एक्सट्रिंसिक यानी कि पेरिफेरल प्रोटीन होती है, ठीक है। तो इन्हें कैसे आसानी से निकाला जा सकता है उसके बेसिस पर ये दो तरीके की मानी गई है। करेक्ट आंसर निकासी की आसानी, ठीक है, तो ये हमारे लिए करेक्ट आंसर बन जाता है फर्स्ट। नेक्स्ट चलते हैं, chemically cell membrane is made up of, बढ़िया, सबसे पहले लिपिड डिस्कवर्ड हुआ, एनसीईआरटी में लिखा है, वो भी फॉस्फोग्लिसराइड्स के फॉर्म में, फिर उसके बाद में प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट को भी आइडेंटिफाई किया गया, क्लियर। तो वहां लिखा भी है अपना जो प्रोटीन होता है वो कितना परसेंट है आरबीसी के केस में, आरबीसी में वो है आपके लिए 52%। लिपिड की बात करी जाए तो वो कितना है 40%। रिमेन जो अमाउंट है वो कार्बोहाइड्रेट का होगा, क्लियर। नेक्स्ट चलते हैं, आ, तो आंसर क्या था, आंसर एक्चुअली अपना है फॉस्फोलिपिड, प्रोटीन एंड कार्बोहाइड्रेट, तो सेकंड करेक्ट आंसर बन जाता है। Is that clear? या नेक्स्ट चलते हैं। Golgi body are closely associated with ER because, क्यों भाई, क्यों? क्योंकि एनसीईआरटी क्लियर कट कहती है कि all those substance prepare in ER are modified in Golgi body. सभी वो पदार्थ जिनका निर्माण ईआर में होता है उनका रूपांतरण होता है गोल्जी बॉडी में। फिर वो पदार्थ प्रोटीन हो सकते हैं, वो ग्लाइकोप्रोटीन हो सकती है, वो ग्लाइकोलिपिड हो सकती है, वो इंट्रासेलुलर टारगेट पर जा सकती है या फिर किसी सिक्रीशन के वर्क में यूज हो सकती है। तो आंसर क्या दोगे आप? तो ER connect with nuclear membrane ऐसा आंसर नहीं बनेगा। All chemical modify in GB prepare in ER, ये बढ़िया है, इसीलिए ये क्लोज एसोसिएशन शो करते हैं। नेक्स्ट चलते हैं, cell organelle represent protein formation with double membrane and contain single circular DNA require O2 during ATP formation. तो ऑब्वियसली ये किसके लिए जा रहा है, माइटोकॉन्ड्रिया के लिए क्वेश्चन जा रहा है। ओके, ऐसे Chromosome decondense, loss their individuality and convert as a mass like structure following phase karyo. तो ये किसमें होगा? ये टीलोफेज में होता है। यहाँ डिकंडेंस इतने हो जाते हैं, खासतौर से माइटोसिस के दौरान एनसीईआरटी में लिखा है और डायग्राम दिखाया भी है, वहाँ पर हमें क्रोमेटिन क्लियर नजर ही नहीं आते, वो एक मास लाइक स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो टीलोफेज करेक्ट आंसर बनता है, मतलब अपना थर्ड आंसर बन रहा है। नेक्स्ट चलते हैं। A cell which is very active in the synthesis of secretion protein, protein बना रही है, तो प्रोटीन बना रही है तो मोर आर ई आर होंगे then S E R, सही है। ये खास तौर से होता है, जैसे पेंक्रियाज की सेल है, जैसे मसल्स की सेल है, जैसे एडिपोसाइट है। एडिपोसाइट अगर यहाँ पूछा जाता है लिपिड बनाने वाली, तो हम एस ई आर का कंसंट्रेशन ज़्यादा बताते हैं then R E R, है ना। लेकिन प्रोटीन की बात हो रही है तो आर ई आर ज़्यादा होंगे, करेक्ट आंसर हमारा थर्ड बनेगा। ओके, नेक्स्ट चलते हैं। Which organelle help in synthesis of lipid, cholesterol, steroids? Uh, तो ऑब्वियसली ये हमारा जा रहा है एस ई आर के लिए, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, थर्ड हमारे लिए करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं और बात करते हैं which of the following statement is incorrect for centriole. Centriole के लिए क्या गलत है? Centriole actually nine plus zero ratio show करता है क्योंकि सेंट्रल हब होता है। बोथ सेंट्रियोल सेंट्रोसोम में परपेंडिकुलर होते हैं, मतलब दोनों सेंट्रियोल इस तरीके से एक दूसरे से परपेंडिकुलर होते हैं। Central protein hub is absent, देखो यहाँ गलत हो गया, ये एब्सेंट नहीं प्रेजेंस होता है, है ना। In the centriole, centriole has the organisation like the cart wheel, बिल्कुल सही है। सेंट्रोसोम प्रेजेंस इन साइटोप्लाज्म, सही है, न्यूक्लियस में नहीं होता, न्यूक्लियस के ठीक ऊपर होता है लेकिन साइटोप्लाज्म में ही होता है। तो इसमें अपने लिए इनकरेक्ट पूछा गया है, तो सेकंड करेक्ट आंसर हमारे लिए बनता है। नेक्स्ट चलते हैं और बात करते हैं question number 27, select correct match. Quiescent phase क्या है? क्वेसेंट फेज क्या आपकी जी टू है? नहीं, जी वन में आएगी। सिंथेसिस फेज नहीं, यहाँ सेंट्रोमियर स्प्लिटिंग एनाफेज बिल्कुल सही है। क्रोमोसोमल डिकंडेंसेशन, क्रोमोसोम संघनन, तो सेंट्रोमियर, सेंट्रोमियर स्प्लिटिंग एनाफेज में, तो करेक्ट पूछा गया है। तो Saint chromosomal condensation, chromosomal condensation, condensation नहीं होता, डीकंडेंसेशन होता है, इसलिए ये गलत हो जाएगा, है ना। संघनन, संघनन का काम तो मेटाफेज अवस्था तक कंप्लीट हो चुका होता है, इसीलिए हमारे लिए जो करेक्ट है वो थर्ड बनता है। नेक्स्ट चलते हैं और अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। The central part of the centriole made up of protein, है ना। ऐसे सेंट्रल पार्ट जो होता है ना, आ, किसका, आ, अपने सेंट्रियोल का, तो वो बना होता है हब से, तो सेंट्रियोल का उसे हम कहते हैं हब। हब का मतलब होता है जहाँ बहुत सारी प्रोटीन नाइन रेडियल स्पॉक के जरिए कनेक्ट हो जाती है, ट्रिपलेट ट्यूब्यूल, है ना, ये चीज़ है। नेक्स्ट चलते हैं और बात करते हैं which of the following cell और inclusion, cell inclusion of prokaryotic cell represent storage of substances. Storage कौन करेगा, याद रहे, तो फॉस्फेट ग्रेन्यूल भी होंगे, ग्लाइकोजन ग्रेन पार्टिकल्स भी होंगे, सैप वैक्यूल बिल्कुल भी नहीं होगी क्योंकि ये प्लांट का करेक्टर है, तो ये नहीं होगा आपके लिए, ये दोनों हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, जैसे कि अपन बात करें यहाँ पर, ये सैप वैक्यूल इसमें नहीं पाई जाएगी क्योंकि ये प्लांट का करेक्टर है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, term chromatin given by, NCERT में न्यूक्लियस वाले हिस्से में लिखा है फ्लेमिंग, है ना, तो थर्ड करेक्ट आंसर बनता है। ये इंफॉर्मेशन बेस्ड क्वेश्चन है कुछ। Eukaryotic cell wall prepare by Golgi body, बढ़िया। While the cell wall in bacteria, ये भी लिखा हुआ है, प्रोकैरियोटिक सेल जब अपन पढ़ते हैं ना तो मीजोसोम के फंक्शन है वहां कुछ, तो उसमें सेल वॉल फॉर्मेशन भी है, तो मीजोसोम करेक्ट आंसर अपना बनता है। नेक्स्ट चलते हैं, select mismatch pair, middle lamella calcium pectate, बिल्कुल सही। Cell wall of bacteria peptidoglycans, बिल्कुल सही। सेकेंडरी सेल वॉल सेलुलोज, ज्यादातर सेलुलोज की प्रेजेंस होती है, और भी कंटेंट हो सकते हैं। सेकेंडरी सेल वॉल है ना, सेकेंडरी प्राइमरी टर्सरी की बात करो तो आपके प्लांट में होती है। बीजीए की सेल वॉल सेलुलोज, ये गलत हो गया, ये कभी भी नहीं होता। आप चाहें तो इसको वहां देख सकते हो, कहाँ, जहां पर डाइवर्सिटी पढ़ते हैं, तो मोनेरा के किसी भी मेंबर में सेलुलोज कंटेनिंग सेल वॉल नहीं होती, नॉन सेलुलोजिक सेल वॉल पाई जाती है, इसलिए हमारे लिए करेक्ट आंसर फोर्थ बनता है। नेक्स्ट चलते हैं और बात करते हैं अगला, which of the following show the key event. बढ़िया, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो इवेंट होती है, कुंजी घटना होती है, किसकी, टीलोफेज इन माइटोसिस। न्यूक्लियोलस वापस आ जाता है, गोल्जी कॉम्प्लेक्स आ जाते हैं, ई रिफॉर्म, एनसीईआरटी के लाइन है, फर्स्ट करेक्ट आंसर बनता है। सेकंड क्यों नहीं बनेगा, मूव टुवर्ड्स द पोल, ये, ये एक्चुअली एनाफेज का करेक्टर है, ना कि आपके टीलोफेज का, क्लियर, इसलिए फर्स्ट आंसर हमारे लिए करेक्ट बनता है। नेक्स्ट चलते हैं, bivalent and tetrad chromosome are clear visible, clear visible in following stage, कब, तो ये हमारे लिए बनते हैं आपके लिए पैकिटीन में क्लियर कट विजिबल होते हैं, लेकिन इनकी जो शुरुआत होती है लेप्टोटीन, जाइगोटीन, जाइगोटीन में ये बन जाते हैं लेकिन हमें क्लियर नजर नहीं आते। ऐसा एनसीईआरटी कहती है कि clear visible in next phase. Next phase का मतलब है वो पैकिटीन। क्यों? क्योंकि ये, ये जो लाइन लिखी गई है ये जाइगोटीन में लिखी गई है, एनसीईआरटी अपन देख सकते हैं। नेक्स्ट, मियोसिस डिवीजन में नॉट परफॉर्म फॉलोइंग, किसमें नहीं हो सकते? डिप्लॉयड सेल ऑफ प्लांट, क्या डिप्लॉयड सेल ऑफ प्लांट में मियोसिस डिवीजन में नॉट परफॉर्म है ना, हो सकती है। हैप्लॉयड सेल में कभी भी नहीं होगी। तो आप इसे तो हमेशा याद रखना कि हायर प्लांट या कोई भी प्लांट हो, अगुणित कोशिका में हैप्लॉयड सेल में कभी भी मियोसिस हमें देखने को नहीं मिलेगी। बीजाणु मातृ कोशिका में हो जाएगी। स्पाइरोगाइरा ह्यूमन, इनमें जाइगोटिक मियोसिस होती है। कौन सी? जाइगोटिक मियोसिस। क्लियर? ऐसे तो जाइगोटिक मियोसिस यहाँ होती होती है, है ना। तो आंसर अपना क्या जा रहा है? सेकेंड। क्या जा रहा है? सेकेंड। नेक्स्ट चलते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया डिवाइड, बिल्कुल एनसीईआरटी में लिखा है, थर्ड इसका करेक्ट आंसर है फिजन, है ना, याद रखना इस चीज को। नेक्स्ट चलते हैं, select pair of cell organelle contain single membrane on outer surface, तो वो अपने कौन है? पेरोक्सिसोम है और लाइसोसोम है। आपके क्लोरोप्लास्ट पर डबल है, सेंट्रोसोम पर है ही नहीं, सेंट्रोसोम पे है ही नहीं, तो थर्ड अपने लिए करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं, select right option for nucleoli presence in the cell actively carrying out protein. ये क्वेश्चन अपना आया है सत्रह में, सत्रह या अठारह, इनमें दो साल में से एक में आया है। तो जहां प्रोटीन सिंथेसिस चल रहा है, टेक्निकली सोचो प्रोटीन बनती कहाँ है? राइबोसोम पर। तो जिन सेल में प्रोटीन ज़्यादा बन रहा है तो इसका मतलब ये हुआ कि वहाँ राइबोसोम ज़्यादा चाहिए, तो राइबोसोम ज़्यादा बनेंगे भी उनका आ, ऐसे। तो राइबोसोम बनते कहाँ है? न्यूक्लियोलस में। तो न्यूक्लियोलस साइज में बड़े होंगे और संख्या में भी ज़्यादा होंगे। लार्जर मैनी इन न्यूक्लियाई, है ना, स्मॉलर नहीं होंगे, लार्जर होंगे लेकिन लेस नहीं होंगे, स्मॉलर नहीं होंगे। करेक्ट आंसर अपना फर्स्ट बनता है। नेक्स्ट चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं। According to an improve model, बढ़िया क्वेश्चन है। स्ट्रक्चर ऑफ सेल मेम्ब्रेन पर सिंगर निकोलसन ने दिया। ये क्या कहना चाहता है? Semi fluid nature of protein enable enable vertebral, vertebral नहीं होता है ना, ये एक्चुअली लेटरल होता है, लेटरल मूवमेंट ऑफ लिक्विड है ना, प्रोटीन वो भी है, तो ये यहाँ भी गलत हो रहा है इस जगह पर।
Quasi fluid nature enable lateral movement of protein within overall, ये बिल्कुल एनसीईआरटी की लाइन है। लिपिड की अर्ध तरलीय प्रकृति के कारण प्रोटीन संपूर्ण द्विपरती में पार्श्विक गति करती है, तो अपने लिए सेकंड करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं और नेक्स्ट पर बात करते हैं। The important cell organelle, organelle responsible for the formation of glycoprotein glycolipid, ये एक्चुअली जीबी गोल्जी बॉडी का करेक्टर है, याद रखना है ना। तो ग्लाइकोप्रोटीन ग्लाइकोलिपिड का फॉर्मेशन होता है, कहाँ होता है? Is the largest cell organelle of plant, नहीं लार्जेस्ट नहीं होता। Cellular energy, energy cellular energy के लिए माइटोकॉन्ड्रिया आता है। कैमिलो गोल्जी, इसे खोजने वाला साइंटिस्ट था कैमिलो गोल्जी। तो ये एक्चुअली अपने लिए इसके लिए इसके रेस्पेक्ट में इससे रिलेट हो रहा है, थर्ड हमारे लिए करेक्ट आंसर बनता है। बेसिकल नहीं, ये माइक्रोबॉडी की ओर चला जाएगा ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे लिए, which one of the following statement is not incorrect, कौन सही नहीं है? Cell was first described by Robert Brown, नहीं रॉबर्ट ब्राउन ने न्यूक्लियस खोजा था। Ivanovsky describe the dead cell, dead नहीं, नो लिविंग सेल खोजी थी। क्लोरा यूनिसेलुलर एल्गी है, ये बिल्कुल सही है। Multicellular organism always composed of the more than less than 100, नहीं ऐसा नहीं है, बिलियंस ऑफ मिलियंस कॉपीज होती हैं, सेल्स होती हैं। हम सब मल्टी सेलुलर अनेकों सेल से बने हैं, लेकिन ग्रोथ और डेवलपमेंट जो होता है वो हमेशा एक सिंगल जाइगोट से ही होता है, तो ये भी कहीं ना कहीं गलत हो जाता है। थर्ड हमारे लिए करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं, Eukaryotic cell differ from prokaryotic cell in having, eukaryotic cell में ऐसा क्या होता है जिससे वो प्रोकैरियोट से अंतर दर्शाती है? मेम्ब्रेन में सिमिलरिटी दर्शाती है, सिंगल एनवेलप सिस्टम प्रोकैरियोट का करेक्टर है, सेवेंटी एस नहीं, इसमें एट्टी एस भी होते हैं तो ये बनेगा नहीं है, वो सिमिलरिटी का करेक्टर है। तो ये सैप वैक्यूल यूकैरियोट में होती है, साइटोस्केलेटन ट्यूब न्यूक्लियस ये यूकैरियोट का करेक्टर है, उसी के बेसिस पर हम प्रोकैरियोट से इसको वेरिएबल मानते हैं। नेक्स्ट चलते हैं और अगले क्वेश्चन पर डिस्कस करते हैं। Choose of the odd one, surface structure of product. अभी मैंने बैक्टीरिया का एक स्ट्रक्चर बनाया था, उसमें पिलाई, फ्लैजेला, फिम्ब्री तीनों के ही स्ट्रक्चर हमने डिस्कस किए। तो एक्चुअली जो सीलिया है, सीलिया पैरामीशियम का करेक्टर है। किसका है ये सीलिया जो है पैरामीशियम का करेक्टर होता है, और यहाँ इस तरीके से इसमें ग्रूव होता है और इस तरीके से इसमें सीलिया हमें प्रेजेंस होने देखने को मिलते हैं। तो ये वास्तव में आ, सीलिया का, पैरामीशियम का करेक्टर है, इसलिए ये हमारे लिए आंसर के रूप में करेक्ट बन जाएगा, क्योंकि ऑड वन पूछा है, अलग पूछा है। ओके, नेक्स्ट चलते हैं।
बात करते हैं some membrane bound cell organelle are included endomembrane system. क्यों हम एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में रखते हैं? They are structurally similar, ऐसा कुछ भी नहीं है। They are membrane bounded, membrane bounded तो होंगे ही। Their function are coordinated. देखो मेम्ब्रेन तो आपके प्लास्टिड पर भी होती है, माइटोकॉन्ड्रिया पर, पेरोक्सिसोम पर भी होती है, लेकिन हम एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में तो नहीं रखते ना। एक पर्टिकुलर फंक्शन के लिए कोरिलेट, समन्वय स्थापित इनमें होना चाहिए, इसीलिए हमारे लिए थर्ड करेक्ट आंसर बनता है। Next, ribosome of chloroplast are, बढ़िया, क्लोरोप्लास्ट में राइबोसोम कौन से होंगे? सेवेंटी एस, बात ठीक है। अब बात आती है कि स्मॉलर देन राइबोसोम माइटोकॉन्ड्रिया नहीं, वहां भी सेवेंटी होते हैं तो वो सेम ही हो जाएंगे। लार्जर देन राइबोसोम माइटोकॉन्ड्रिया नहीं, सेम हो जाएंगे। Larger than prokaryotic cytoplasm, prokaryote में भी सेवेंटी एस होंगे तो बड़े होने का सवाल ही नहीं है, है ना। Smaller than the ribosome RER, RER rough endoplasmic reticulum कहाँ होंगी? यूकैरियोट। कहाँ होंगी? यूकैरियोट्स में, ठीक है। यूकैरियोट्स में कौन से होते हैं? एट्टी एस। एट्टी एस का साइज बड़ा है, ठीक है, और सेवेंटी एस का छोटा है, इसीलिए स्मॉलर देन। तो करेक्ट आंसर हमारे लिए फोर्थ बनता है। नेक्स्ट चलते हैं और बात करते हैं माइक्रोबॉडी आर, डबल मेम्ब्रेन सौ परसेंट गलत, large vesicle have not any enzyme गलत, presence in both plant and animals, है ना। स्पिरोसोम, ग्लाइकोसोम और अपना peroxisome, they are include as a microbodies. Peroxisome दोनों में पाया जाता है, ग्लाइक्सोसोम स्पिरोसोम जरूर है जो सिर्फ प्लांट में ही होता है, लेकिन एनसीईआरटी ने जो लिख रखा है उसके अकॉर्डिंग ये हमारे लिए थर्ड करेक्ट आंसर बनता है, ठीक है। स्टोर डाइजेस्टेड अनडाइजेस्टेड ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ, नेक्स्ट चलते हैं। Cell theory is not applicable. देखो सेल थ्योरी एप्लीकेबल नहीं है सेल पर, और वायरस, वायरॉइड, प्रियॉन ये तीन ऐसे हैं जिनमें सेल है ही नहीं, इसीलिए हम इन्हें, इन्हें एक्सेप्शन ऑफ सेल थ्योरी में कंसीडर करते हैं। थर्ड हमारे लिए करेक्ट आंसर है, बढ़िया क्वेश्चन भी है। हेटेरोक्रोमेटिन, हेटेरोक्रोमेटिन एक्चुअली फ्लेमिंग ने एसिटोकार्बन बेसिक डाई का यूज किया और वहां पर क्रोमेटिन को स्टेन किया। जो डार्क स्टेन को ऑब्टेन किए, कंडेंस ज़्यादा थे वो हेटेरोक्रोमेटिन हुए, जो लूजली थे, स्केटर्ड थे और लाइट कलर थे वो हमारे लिए यूक्रोमेटिन हुए। तो लूजली पैक्ड यूक्रोमेटिन का करेक्टर है, highly condense and densely packed chromatin ये सही बन रहा है। एमआरएनए सिंथेसिस एक्टिव रीजन, देखो एमआरएनए तो आपके यूक्रोमेटिन पे बनते हैं, तभी तो एमआरएनए को हम एक्टिव रीजन कहते हैं। तो ये सेकंड थर्ड क्या बन सकता है? नहीं बन सकता, सेकंड थर्ड बिल्कुल भी नहीं बनेगा। तो हेटेरोक्रोमेटिन के लिए करेक्ट आंसर हमारा सेकंड चला जाएगा, ठीक है जी, आंसर आपका सेकंड। नेक्स्ट चलते हैं।
Chromatin material of eukaryotic cell is made up of, किससे बना होता है? देखो DNA, RNA, histone, non histone, protein. तो प्रोटीन में दोनों हिस्टोन नॉन हिस्टोन हो जाएंगे, ये भी है ये भी है। करेक्ट आंसर अपना फोर्थ है, बढ़िया है, एक अच्छा क्वेश्चन है आ, आपको याद रखने लायक। न्यूक्लियोलाई are कैसे है? एक्चुअली एक सेल होती है, सेल में न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस में ऐसे न्यूक्लियोलाई होता है, ये सीधे ही न्यूक्लियोप्लाज्म में प्रेजेंस होता है। स्फेरिकल फाउंड इन साइटोप्लाज्म नहीं, डबल मेम्ब्रेन नहीं, membrane less found in nucleoplasm बिल्कुल सही। इन्वॉल्व इन प्रोटीन डाइजेशन ऐसा कुछ भी नहीं करता है ना। तो करेक्ट आंसर हमारे लिए क्या बन रहा है? ये झिल्ली रहित है और केंद्रक द्रव्य में ही पाए जाते हैं, तो थर्ड हमारे लिए करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं और बात करते हैं, ठीक है। मैं इस द फॉलोइंग कॉलम, देखो इसमें मेरे को एक पॉसिबल क्वेश्चन नजर आता है, ध्यान से आप देखना। Cell division in animal, cell division in plant, ठीक है। साइटोकाइनेसिस रिप्रेजेंट प्लेट फॉर्मेशन, तो प्लेट फॉर्मेशन आपका कहाँ होगा? प्लेट फॉर्मेशन प्लांट सेल में होता है ना। तो यहाँ ऐसे होता है, देखो ध्यान से देखो, ये प्लांट सेल है सपोज, तो यहाँ एक्चुअली क्या होता है, मेम्ब्रेन होती है, मेम्ब्रेन तो फोल्ड हो जाएगी लेकिन वॉल कभी फोल्ड नहीं होगी, इसलिए सेल प्लेट का फॉर्मेशन यहाँ से इस साइड को बनता है, सेंटर टू पेरीफेरी, ये दो न्यूक्लियस बन गए है ना। तो यहाँ सेल प्लेट बनती है, क्या बनती है? सेल प्लेट, है ना। ये चीज। साइटोकाइनेसिस रिप्रेजेंट फरो, फरो कहाँ बनेगा? फरो हमें एनिमल में देखने को मिलता है, इसे ग्रुप भी कहते हैं। ऐसे दो न्यूक्लियस बन जाएंगे और इसे हम फरो कहेंगे। ये पेरीफेरी टू सेंटर बनता है, यानी कि ये ये सेंट्रीफ्यूगल है, ये सेंट्रीपिटल है, है ना। हमने एक टर्म यूज भी किया है जिससे कि आपको इंफॉर्मेशन थोड़ी दी जा सके। तो सेंट्रीपिटल जो करेक्टर होता है वो एक्चुअली आपके आ, ए यानी कि आ, ये होता है आपके एनिमल का, तो क्योंकि फरो फॉर्मेशन हो रहा है, है ना। और प्लांट के केस में बात की जाए, है ना, साइटोकाइनेसिस रिप्रेजेंट फरो फॉर्मेशन, तो फरो फिर एनिमल का करेक्टर हो गया। Prepare two daughter cell with cell wall, with cell wall का मतलब है ये प्लांट का करेक्टर हो गया। तो फर्स्ट एंड थर्ड किस में जा रहा है? बी में। फर्स्ट थर्ड ये ये है और अपना ये, तो फोर्थ हमारे लिए बढ़िया क्वेश्चन भी है, बढ़िया आंसर भी बनना है, इसमें कोई कंट्रोवर्सी और पॉसिबल नहीं है। एनर्जी डिपेंडेंट ट्रांसपोर्ट, देखो जहां भी पैसिव जो ट्रांसपोर्ट होता है उसमें एनर्जी की रिक्वायरमेंट नहीं होती, हालांकि फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन में कैरियर प्रोटीन की रिक्वायरमेंट होती है।
एक्टिव जो ट्रांसपोर्ट होता है against the concentration gradient pass out होता है, molecule against their concentration gradient, ठीक है। तो जब कंसंट्रेशन ग्रेडियंट की बात होती है तो आप याद रखना वो एक्टिव ट्रांसपोर्ट कहलाएगा। क्लियर? ये हम एनसीईआरटी में कई जगह पढ़ते हैं। Stroma of chloroplast contain enzyme for, देखो इस क्लोरोप्लास्ट की बात हो रही है, क्लोरोप्लास्ट में स्टार्च भी बनता है, ग्लूकोज भी बनता है और प्रोटीन भी बनती है, क्योंकि इसमें self DNA, self RNA, self seventy S ribosome होते हैं, इसमें डार्क रिएक्शन भी होती है, तो दोनों की फैक्ट्री माना जाता है, है ना। याद रखना प्रोटीन एंड कार्बोहाइड्रेट सिंथेसिस की जो फैक्ट्री है वो ये है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। Mitochondria, chloroplast, peroxisome not include in endomembrane system. भाई क्यों नहीं रखे आपने? क्योंकि इनके फंक्शन कोऑर्डिनेट नहीं करते, फंक्शन डिफरेंट है, है ना। तो इसीलिए हमारे लिए सेकंड अच्छा क्वेश्चन बनता है। A number of protein synthesized by ribosome on the endoplasmic reticulum, मतलब RER, modify in Golgi body, ये हम बात कर चुके हैं, डिस्कस हो चुका है। लेकिन पॉसिबल क्वेश्चन बनाए कैसे जा सकते हैं उस पर भी बात ध्यान रखा जाता है। The main function of lysosome क्या है? इंट्रासेलुलर डाइजेशन। हालांकि ये बात भी सही है कि हाइड्रोलाइटिक एंजाइम दोनों तरीके के डाइजेशन करते हैं, ये आ, आपके इंट्रासेलुलर एक्स्ट्रासेलुलर दोनों कर सकते हैं, है ना। तो फर्स्ट, थर्ड इसका बहुत बढ़िया और करेक्ट आंसर बनता नजर आ रहा है। ओके, नेक्स्ट चलते हैं। Majority of chloroplast in a cell of the green plant found, कहाँ सबसे ज्यादा कहा जाता है कि सबसे ज्यादा आपको मीजोफिल में मिलते हैं, है ना, 20 से 40 आपके क्लेमाइडोमोनास में मिलता है एक, यूलोथ्रिक्स में एक। तो इस तरीके से कुछ अपनी एनसीईआरटी में क्लोरोप्लास्ट वाले हिस्से में लिखा गया है। बढ़िया पॉसिबल क्वेश्चन है। एल्गल सेल वॉल किसकी बनी होती है भाई? Mannans, galactans, cellulose, minerals. Minerals में खासतौर से कैल्शियम कार्बोनेट होता है, एनसीईआरटी में लिख रखा है, है ना। तो बढ़िया है, क्वेश्चन पॉसिबल है। सेकंड इसका राइट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं। गोल्जी कॉम्प्लेक्स है क्या है भैया? गोल्जी कॉम्प्लेक्स में देखो ये जो सिस्टर्नी होती है इस तरीके से गोल्जी कॉम्प्लेक्स में सिस्टर्नी होती है, बहुत सारी सिस्टर्नी, ये वेरिएबल होती हैं, इनकी संख्या आपकी 47 तक जा सकती है, है ना। तो बढ़िया है, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि इनका जो नंबर है वो वेरिएबिलिटी शो करता है, फिक्स नंबर बिल्कुल नहीं, वन सिस्टर्नी हायर प्लांट ऐसा कुछ है नहीं। हम्म, ये तो आपका गोल्जी बॉडी का करेक्टर हो जाएगा, तो सेकंड करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट, Ribosome are known as क्या? Cell wall within cell, cell, cell within cell, ये इसमें क्लोरोप्लास्ट माइटोकॉन्ड्रिया रखते हैं। लार्जेस्ट ऑर्गेनेल बिल्कुल नहीं, स्मॉलेस्ट ऑर्गेनेल बढ़िया स्मॉलेस्ट है। ऑटोनोमस क्लोरोप्लास्ट माइटोकॉन्ड्रिया को मानते हैं, बाकी किसी को नहीं मानते हैं, इसलिए हमारे लिए थर्ड करेक्ट आंसर है। In which phase meiosis homologous, homologous, ये होमोलोगस का मतलब है इस तरीके के chromosome, this is called homologous, ठीक है, ये इस टाइप से ये होमोलोगस कहलाते हैं। ये कहाँ सेपरेट होते हैं? ये होते हैं आपके एनाफेज फर्स्ट में, है ना। डायग्राम भी देखते हो आप लोग, इसकी स्टडी भी करते हो, अच्छा क्वेश्चन भी है। मियोसिस फर्स्ट, मियोसिस सेकंड क्या है? मियोसिस फर्स्ट देखो, सपोज आपकी टू एन, अ, सेल है, उसमें होगी मियोसिस, 16 क्रोमोसोम है, तो जब एम फर्स्ट होगी, मियोसिस फर्स्ट होगी, तो इससे दो सेल बनेंगे, इसमें n is equal to eight, n is equal to eight chromosome बनेंगे, है ना। एम जो सेकंड होगी इसमें से भी दो सेल बनेंगे और दो सेल में n is equal to eight, n is equal to eight, eight chromosome होंगे। तो यहाँ क्या हो रहा है? इक्वेशनल डिवीजन है, और ये क्या है? रिडक्शनल, 16 से 8 हो गए, तो रिडक्शनल इक्वेशनल डिवीजन है ना, इक्वेशनल रिडक्शनल नहीं, रेस्पेक्टिवली बात करी जाएगी फर्स्ट एंड सेकंड की, है ना। इक्वेशनल फर्स्ट नहीं होती, इक्वेशनल सेकंड होती है। तो रिडक्शनल इक्वेशनल, रिडक्शनल रिडक्शनल, ऐसा कुछ नहीं होगा। सेकंड करेक्ट आंसर हमारा बनता है, न्यूनकारी और समकारी। Next, number of meiosis division required to produce 500 pollen grain, तो 125 से काम चल जाएगा, क्योंकि हर एक एमएमसी से, एमएमसी से आपके टेट्राड स्पोर्स बनते हैं, चार बनते हैं, है ना, चारों अलग-अलग पोलन ग्रेन में कन्वर्ट हो जाते हैं, कोई डेड नहीं होता। लेकिन जब एग बनाने की बात आएगी तो आपकी एक मेगास्पोर मदर सेल है, इससे चार मेगास्पोर बनाओगे, तीन खत्म हो जाएँगे, डिजनरेट हो जाएँगे, एक फंक्शनल बचेगा। इससे हमारे लिए एम्ब्रियो सैक बनेगा, सिनर्जिड एग सिनर्जिड, ठीक है, ये अपनी बन गई सेकेंडरी न्यूक्लियस, और ये है एंटीपोडल। तो एग तो एक ही बना ना, एक मियोसिस से एक एग बना, हाँ मियोसिस हुई है, तो इसका मतलब है कि हमें 500 एग बनाने के लिए 500 चाहिए, तो 125 ऑब्लिक आपके लिए 500 करेक्ट आंसर बनता है सेकंड। नेक्स्ट चलते हैं, और मियोसिस टेक प्लेस इन कहाँ? कॉनिडिया नहीं, मेगास्पोर नहीं, मियोसाइट, याद रखना मियोसाइट वो सेल है जिसमें मियोसिस होती है, ठीक है, इसमें जायगोट हो सकता है, स्पोर मदर सेल हो सकती है, गोनाडल एपिथेलियम हो सकती है, है ना, ऐसे। तो अपने लिए जेम्यूल नहीं है ना, तो फोर्थ करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट चलते हैं, Mitosis help in except, क्या नहीं होता इसमें? रिप्रोडक्शन होगा, एसेक्सुअल हो जाएगा, रिपेयरिंग हो जाएगी, रीजनरेशन हो जाएगा, लेकिन रिकॉम्बिनेशन कभी नहीं होगा। रिकॉम्बिनेशन एक्चुअली ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का करेक्टर है जहाँ मैटरनल पैटर्नल करेक्टर्स मिक्स होते हैं। Time duration of cell cycle in human and culture medium and yeast are respectively required. Human को चाहिए 24 आवर, इसको चाहिए 90, ये नहीं होगा, नहीं होगा आपका 2 डेज नहीं होगा, है 24 आवर्स 2 डेज नहीं, ये भी नहीं होगा। फर्स्ट क्लास क्वेश्चन आपके लिए बनना है, आंसर बनना है 4। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। How much time duration of cell cycle required for interphase? Interphase में मोर देन 95%, कितना? मोर देन 95% हमें रिक्वायर्ड होता है, तो हमारे लिए करेक्ट आंसर ये बन जाएगा। लेस देन 95 नहीं, तो सेकंड बढ़िया आंसर अपना बनता है। नेक्स्ट चलते हैं और नेक्स्ट बात करते हैं ये, तो next segregation of sister chromatid. Sister chromatid का सेग्रीगेशन हमें कहाँ मिलेगा? अकर्स इन फेज, कहाँ मिलेगा? तो ये सिस्टर क्रोमेटिड कहाँ बने? तो एनाफेज में, एनाफेज में आपके सिस्टर क्रोमेटिड सेपरेट हो जाएंगे इस तरीके से, लाइक this. तो यहाँ सिस्टर क्रोमेटिड आपके सेपरेट हो रहे हैं, क्लियर। नेक्स्ट चलते हैं। During, during cell cycle histone protein are synthesized in, कब बनते हैं? तो सिंथेसाइज ये हिस्टोन प्रोटीन कब बनेंगे? तो हिस्टोन प्रोटीन एस फेज में ही बनते हैं। क्लियर है, एनसीईआरटी बेस्ड है, no doubt. Flattened disc like chloroplast, ये कहाँ होंगे फ्लैटेंड? इसमें ये कह रहा है कि ये क्लोरोप्लास्ट है, क्लोरोप्लास्ट में आपके ये थैलाकॉइड हैं, ये डिस्क सैक लाइक है, हर एक यूनिट को हम एक थैलाकॉइड कहेंगे, तो इसी की बात कर रहे हैं। क्लोरोप्लास्ट में तो यही होंगे, सिस्टर्नी नहीं होंगे, स्ट्रोमा नहीं होगा, ट्यूब्यूल नहीं होंगे। नेक्स्ट बात करते हैं, every living cell has a क्या फूड वैक्यूल, ऐसा कुछ नहीं है, सब में नहीं होगा। क्लोरोप्लास्ट सब में नहीं होगा, प्रोकैरियोट में नहीं होता, सेल वॉल एनिमल में होता ही नहीं है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन सभी में पाया जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं और बात करते हैं which cell organelle is semi autonomous. कैस कौन है सेमी ऑटोनोमस? तो आप याद रखना सेमी ऑटोनोमस उनको कहते हैं the cell organelle which have self DNA, self RNA, self 70S ribosome, then they can, uh, they, they may prepare their required amount of enzyme. Still they represent dependency on central DNA और न्यूक्लियस. उसके बावजूद भी इन्हें सेंट्रल डीएनए पर डिपेंडेंसी शो करनी पड़ती है। फर्स्ट और सेकंड आपके लिए करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं। Which component is absent in matrix of mitochondria? Mitochondria में क्या एब्सेंट है? ठीक है, तो माइटोकॉन्ड्रिया में तो भाई जी थैलाकॉइड एब्सेंट होगा। क्या एब्सेंट होगा? थैलाकॉइड, क्योंकि थैलाकॉइड क्लोरोप्लास्ट का कैरेक्टर है ना। नेक्स्ट, स्वेडवर्क, इसे हम एस यूनिट भी कहते हैं। क्या कहते हैं? एस यूनिट। ये हमें राइबोसोम के अंदर पढ़ाया गया है। आ, क्या करता है इनडायरेक्ट वे में? स्वेडबर्ग की जो इकाई है वो क्या करती है? वो एक्चुअली राइबोसोम की डेंसिटी और आकार को मेजर करती है। तो हमारे थर्ड करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं। Next, which structure work as oars? बढ़िया, इसे चप्पू कहते हैं। एक्चुअली ये अपने सीलिया वाले हिस्से में, फ्लैजेला वाले हिस्से में स्टडी कराया गया है। और यहाँ हम देखें तो ये एक्चुअली ये इस तरीके से कहा जाता है स्टीयर्ड। ये जो यहाँ के फ्लैजेला होते हैं ये फूड पार्टिकल को भी स्टीयर कर सकते हैं इस गुलेट के अंदर। कहाँ? ये आपके लिए है गुलेट। गुलेट में ये इसे ला सकते हैं और फिर फूड वैक्यूल के फॉर्म में फूड अंदर चला आता है। तो ये पैरामीशियम में ओर्स की तरह काम करेंगे। तो ये कौन है? ये सीलिया है। सीलिया ही एज ए चप्पू, जैसे नाव में चप्पू होता है ना, चलने में मदद करता है, वो एनसीईआरटी में लिखा है, है ना। नेक्स्ट चलते हैं। सीलियम फ्लैजेलम इमर्ज फ्रॉम, कहाँ से? बेसल बॉडी से। बेसल बॉडी किसकी बनी होती है? सेंट्रोसोम की। क्लियर? ऐसे नेक्स्ट चलते हैं। Synaptonemal complex is form during, कब बनेंगे सिनेप्टोनेमल कॉम्प्लेक्स? लेप्टोन जाइगोटीन में बनते हैं, जहां होमोलोगस क्रोमोसोम को आपस में अटैच कराया जाता है। जैसे मान के चलो ये है, है ना, दूसरा है आपके लिए ऐसे ये, ये है कुछ पॉइंट्स जहां ये अटैच हो रहे हैं, है ना, तो इन्हें हम कहते हैं सिनेप्टोनेमल कॉम्प्लेक्स, इस पॉइंट को, है ना। और ये अपने लेप्टोटीन स्टेज से आगे जब जाते हैं जाइगोटीन, वहां से ये बात शुरू होती है। तो जाइगोटीन हमारे लिए करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं। Which of the following include as a last stage of prophase first? Leptotene, zygotene, pachytene, diplotene, diakinesis. Diakinesis is the last phase of prophase first. First is correct. Next चलते हैं। Uh, if the initial amount of DNA is 8C, एट सी है, जैसे एस पेज में लिखा है two C modified four C, तो वही चीज़ है, उसका थोड़ा अमाउंट बढ़ा दिया है, बच्चे को एक अलग तरीके से इंफॉर्मेशन देने की कोशिश की गई है। एट सी है तो एस पेज के बाद में आफ्टर एट तो वो सिक्सटीन हो जाएगा, सीधी सी बात। जब टू सी फोर सी में हो जाएगा तो आठ सिक्सटीन में कन्वर्ट हो जाएगा। फोर्थ इसका करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं, which of the following cell organelle is double membrane bounded. देखो मैंने यहाँ एक इंफॉर्मेशन देने की कोशिश की है। वैसे तो ये है क्लोरोप्लास्ट माइटोकॉन्ड्रिया को हम सेल ऑर्गेनेल मानते हैं, nucleus is a controller of the cell, लेकिन न्यूक्लियस जहाँ लिखा गया है, पढ़ाया गया है, पहली ही लाइन में लिख रखा है कि ये एक सेल ऑर्गेनेल की तरह वर्क करता है, तो ध्यान रखना एग्जाम हॉल के अंदर क्या क्वेश्चन आता है उसके अकॉर्डिंग आपको ये काम करना है, ठीक है। तो हमने इसको सेल ऑर्गेनेल यहाँ कंसिडर किया है। Which of which one is correct to type of chromosome, ये बढ़िया है, एनसीईआरटी के लिए गए, लेकिन थोड़ा मॉडिफिकेशन है, एनसीईआरटी में यहाँ थोड़ा सा चेंज है, तो याद रखना। ये टीलोसेंट्रिक है, ये एक्रोसेंट्रिक है, सबमेटा है और मेटा है, तो अपन को यही देखना है। मेटासेंट्रिक कहाँ है, टीलोसेंट्रिक ये गलत हो गया, एक्रोसेंट्रिक गलत हो गया, आपका सब मेटा गलत हो गया, metacentric, sub metacentric, acrocentric, telocentric, fourth हमारे लिए करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं और देखते हैं क्या है क्वेश्चन। बढ़िया है क्वेश्चन, कैरोटेनॉइड एंथोसाइनिन। देखो भाई ये कैरोटेनॉइड तो एनसीईआरटी में क्रोम उसमें लिखा है, क्लोरोप्लास्ट वाले हिस्से में जहाँ क्रोमोप्लास्ट पढ़ाया जाता है, कहा जाता है carotenoid are responsible for different colour in plant, they are fat soluble, है ना, ऐसा लिखा है। लेकिन एंथोसाइनिन लिखा है सेकेंडरी मेटाबोलाइट वाली टेबल पे। अब यहां से क्वेश्चन बनता है, anthocyanin actually bluish purple colour है और ये वाटर सॉल्युबल है और सेप वैक्यूल में स्टोर रहता है। याद रखना इसको, पॉसिबल क्वेश्चन है, इसी साल के लिए possible question. Carotenoid fat soluble हो गए, stored in sap, contain xanthophyll और कैरोटीन। तो ए में आपका सेकंड फोर्थ जा रहा है, सेकंड फोर्थ कहाँ नजर आ रहा है आपको, second contain xanthophyll and carotene, fat soluble, तो ये वाटर सॉल्युबल हो रहे हैं, स्टोर्ड इन सेप। तो अपना बी में फर्स्ट एंड थर्ड कहाँ जा रहा है, फर्स्ट एंड थर्ड देखो ये है, और यहाँ सेकंड एंड फोर्थ, ए में आपका सेकंड फोर्थ, बढ़िया, सेकंड करेक्ट आंसर आपके लिए बन रहा है। अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान रखना इसको। The diameter of mitochondria, बढ़िया, एनसीईआरटी में लिखा है, हम्म, ये वाला एवरेज लिख रखा है उन्होंने, एवरेज एवरेज लिख रखा है पॉइंट फाइव, तो इसको भी याद रखना है। एनसीईआरटी का डिजिट है, इसमें कोई चेंज नहीं कर सकते, बस ये है कि हमें याद रखना है। नेक्स्ट चलते हैं, which of the following have cytochrome for ETS. ETS electron transport, cytochrome किसमें है? तो साइटोक्रोम दो जगह होते हैं, एक तो आपका होता है माइटोकॉन्ड्रिया में और दूसरे होते हैं क्लोरोप्लास्ट। तो यहाँ क्लोरोप्लास्ट है नहीं, तो हमारे लिए करेक्ट आंसर थर्ड बनता है माइटोकॉन्ड्रिया। नेक्स्ट चलते हैं, event of the cell cycle are under control. बढ़िया, एनसीईआरटी में लिखा है, है ना, आपके लिए न्यू क्वेश्चन फ्रेमिंग हो सकता है ये। Genetic material, genetically control mechanism होती है पूरी सेल साइकिल, याद रखना इस चीज को। बढ़िया है क्वेश्चन, पॉसिबल है, इस पर कोई क्वेश्चन बना नहीं है। During S phase animal cell which is not occurs, animal cell में एस फेज में क्या नहीं होगा? बढ़िया, एनसीईआरटी में लिखा है। डीएनए रेप्लिकेशन होगा, बिल्कुल है, डीएनए होगा। सेंट्रियोल डुप्लीकेशन होगा, साइटोप्लाज्म में हो जाएगा। चेंज इन क्रोमोसोम नंबर, देखो याद करो एनसीईआरटी वहां कहती है कि amount of DNA become double, still number of chromosome are same, chromosome के नंबर में कोई चेंज नहीं होगा। ये बिल्कुल अच्छा भी है, दिमाग में आप लोग सेट कर लें, बढ़िया क्वेश्चन है, क्योंकि एक्चुअली इंटरफेस से हर साल क्वेश्चन आ रहा है, तो यहाँ हमें कोई भी रिस्क लेना नहीं चाहिए, है ना। नेक्स्ट चलते हैं, non dividing cells enter in कहाँ? जी जीरो, जी नॉट या जी जीरो फेज में, यानी कि थर्ड आपका करेक्ट आंसर है। Terminalization of chiasmata occurs in prophase first, यानी कि डाइकाइनेसिस में ये प्रोसेस होती है। हम्म। आपकी सिनेप्सिस कहाँ होती है? जाइगोटीन में। क्रॉसिंग ओवर पैकेटीन में। Dissolution of chiasmata, dissolution of synaptonemal complex diplotene में। टर्मिनलाइजेशन डाइकाइनेसिस, ऐसे याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट ये सेगमेंट है। Next, if karyokinesis is not followed by cytoplasm, nucleus बढ़ गया है दो भागों में लेकिन साइटोप्लाज्म नहीं बढ़ रहा है, तो अल्टीमेटली वो मल्टी न्यूक्लिएटेड कंडीशन आपको हो जाएगी। हम्म, इसे सिंसाइडियम भी कहते हैं। एक शब्द और याद रखना, सिंसाइटियम। क्या? सिंसाइटियम। हम्म, ये इसमें एनसीईआरटी ने कहा है लिक्विड, क्या? लिक्विड एंडोस्पर्म ऑफ कोकोनट, किसका? कोकोनट। ये एनसीईआरटी में लिख रखा है साइटोकाइनेसिस वाले हिस्से में, है ना, उसी पर ये फ्रेम किया गया है क्वेश्चन।
During interphase RNA and protein are synthesized only नहीं, एनाफेज में तो ऐसा कुछ होता ही नहीं है। ये अपना बढ़िया आंसर बनाया जी वन जी टू। ये बात नहीं है कि एस फेज में नहीं होता, एस फेज में भी प्रोटीन बनती है, है ना, लेकिन ऑप्शन भी तो आपके पास होना चाहिए। Correct sequence of stages prophase first is क्या, लेप्टोटीन जाइगोटीन कहाँ है, ये ये यहाँ गलत हो गया है ना, leptotene zygotene pachytene diplotene diakinesis second हो गया, लेप्टोटीन जाइगोटीन डिप्लोटीन डिप्लोटीन या नहीं, ये यहाँ गलत हो गया, लेप्टोटीन पैकिटीन यही गलत हो गया, सेकंड करेक्ट आंसर है ना, वेरी गुड। नेक्स्ट चलते हैं, following cell include as a meiocyte. Meiocyte मतलब जिसमें मियोसिस हो सकती है, याद रखना इस टाइप से। रूट ऑफ टेरिडोफाइट, देखो इसमें माइटोसिस होगी, यहाँ हो सकती है स्पोर मदर सेल में, जिससे चार माइक्रोस्पोर या मेगास्पोर बन सकते हैं। अनियन रूट नहीं, मेरिस्टेम नहीं, तो अपने लिए करेक्ट आंसर क्या बनना है, सेकंड। नेक्स्ट चलते हैं और बात करते हैं, which of the following is not include as a as a क्या सेल इंक्लूजन इन प्रोकैरियोट, तो मीजोसोम को नहीं रखा गया है, थर्ड करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं, बढ़िया बढ़िया, हम्म क्या है ये, ये आपके लिए आइडेंटिफाई द फॉलोइंग डायग्राम, ये डायग्राम है ए बी सी डी, ठीक है, दोनों के लिए लागू हो जाएंगे। तो ये अर्ली है, देखो इससे याद रखना, ये ट्रांजिशन टू मेटाफेज है, वो मेटाफेज है, तो सी डी इसमें तो एक बार कंफ्यूज आप हो भी जाओगे, वैसे तो ये प्रोफेज है, हम्म, लेकिन आप सी को पहले चेक करो, सी कहाँ है, ट्रांजिशन टू मेटाफेज ये रहा, डी मेटाफेज, फर्स्ट ही आंसर बनता हुआ नजर आ रहा है, है ना। तो सी में ट्रांजिशन टू मेटाफेज हो गया, डी में ये क्या है, अर्ली प्रोफेज, ये गलत कर दिया, पहले अर्ली होगी फिर लेट होगी, है ना। अब आते हैं early prophase, late prophase, metaphase, यहाँ गलत हो गया, मेटाफेज ट्रांजिशन ये ऐसा नहीं होगा, है ना। तो करेक्ट आंसर हमारे लिए फर्स्ट बनता है। नेक्स्ट चलते हैं और बात करते हैं, बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन भी अच्छा है, इस जगह से बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं। ए बी सी डी पूछे हैं, तो ये देख लो आप क्या है, प्रोफेज आ गई, तो यानी कि आपकी ये जी टू होगी, ये एस होगी, ये जी वन होगी, है ना। तो बी में जी वन कहाँ है देख लो जरा, बी में जी वन ये रहा, और सी में एस ये रहा, जी में जी टू ये रहा, तो अल्टीमेटली अपना फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाता है। Next, what does first and second represent by the given, बढ़िया, मियोसिस, ये पेरेंटल सेल है, मान के चलो टू एन is equal to, अभी हमने बात करी थी वही रिपीट कर देते हैं, सिक्सटीन, तो यहाँ क्या हो जाएगा, डॉटर सेल में कितने होंगे एट, इसमें क्या होंगे एट, तो एन एन सेकंड हमारे लिए करेक्ट आंसर बनता है ऐसे।
Nucleolus of eukaryote cell is क्या है भैया? Site for synthesis of RNA polymerase. Polymerase नहीं बनेगा, पॉलीमरेज तो आपका बनेगा कहाँ? साइटोप्लाज्म में, क्योंकि प्रोटीन साइटोप्लाज्म में ही सिंथेसाइज होती है। बाउंडेड क्या is bounded? No, without membranous. Site for packaging RNA and ribosome protein, ये बढ़िया है। विजिबल ऑफ मेटाफेज, ये ऐसा कुछ नहीं। तो थर्ड आपके लिए करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं, बात करते हैं यूक्रोमेटिन क्या है। Euchromatin less active, more active है भाई, यहाँ एमआरएनए बनेगा, एक्टिव जीन इसमें प्रेजेंस होती है। मोर एक्टिव की बात करी जाए, डार्कली स्टेन नहीं होगा, लाइट स्टेन होगा, है ना। तो फोर्थ बढ़िया आंसर बनना है, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। The small part of chromosome beyond the secondary constriction is called satellite. NCERT में डायग्राम है, आप जाके वहां देख लें। नॉन स्टेन भी होते हैं, यहाँ स्टेनिंग इनकी नहीं होती है, ऐसा एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। Which of the following is not a part of human chromosome? Nucleosome होते हैं, हिस्टोन होती है, सेंट्रियोल नहीं होता है, सेंट्रोमियर भी होगा। तो थर्ड बढ़िया आंसर है, इजी गोइंग क्वेश्चन है। The transition between meiosis first and meiosis second, meiosis first और मियोसिस सेकंड में क्या है? तो वो है आपके लिए इंटरकाइनेसिस। याद रहे इसमें डीएनए का रेप्लिकेशन नहीं होता। Next, significance of meiosis lie in. Meiosis का सिग्निफिकेशन क्या है? प्रोडक्शन ऑफ जेनेटिक वेरिएबिलिटी है, बिल्कुल है। मेंटेन कांस्टेंट क्रोमोसोम नंबर बिल्कुल है, मदर फादर और उसके ऑफस्प्रिंग में। Reduce chromosome to one half, one half है ना, आधा कम करने में, ठीक है। तो ये भी ऑल ऑफ these इसका करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट बात करते हैं क्या, in which of the following DNA synthesis does not occur, किसमें नहीं होता? तो वो ऑब्वियसली अभी मैंने कहा इंटरफे इंटरकाइनेसिस में नहीं बनता, बाकी सब में बन जाएगा, ठीक है। तो इंटरफेज ऑफ मियोसिस मतलब फर्स्ट की बात हो रही है, तो थर्ड इसका करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं और बात करते हैं, बढ़िया है क्वेश्चन। देखो एनसीईआरटी में जब एक प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक सेल जब पढ़ते हैं तो वहां पर ये सब कुछ दिया है। पीपीएलओ पॉइंट वन दिया है, हम्म, वायरस आपका ये दिया है, यूकैरियोटिक सेल आपकी ये दी गई है, टिपिकल बैक्टीरियल सेल ये दिया गया है, सही है। तो आपका ए में फोर्थ कहाँ है? ए में फोर्थ ये दो, दो जगह पर है, ठीक है। पीपीएलओ में सी में फर्स्ट कहाँ है? सी में फर्स्ट ये रहा, आंसर आपका सेकंड बनता है। ऐसे क्वेश्चन देखने में डरावने लगते हैं, लेकिन अगर दो भी ऑप्शन अपने सही है बड़े आराम से हम इनको करेक्ट कर सकते हैं। Next, transport of molecule across the membrane against concentration gradient require, क्या भाई एटीपी चाहिए, क्योंकि एटीपी नहीं होगा तो ये काम कैसे करेंगे।
Many bacteria have small double stranded circular extra chromosome, इस शब्द पर फोकस करो। कॉल्ड क्या हम उन्हें कहेंगे प्लाज्मिड। क्या करते हैं ये? प्रदान करते हैं, तो रेजिस्टेंस प्रोवाइड करते हैं। याद है पीबीआर 322, यहाँ अपना क्या था, यहाँ ए एम पी आर था, यहाँ कौन था, टी ई टी आर। तो ये एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन है ना, तो प्लाज्मिड है, न्यूट्रिशन नहीं देंगे, रेजिस्टेंस टू एंटीबायोटिक ये सही जा रहा है, आंसर तो अभी यही मिल चुका है, न्यूक्लियोइड नहीं, हम्म, जीनोमिक डीएनए नहीं। सेकंड बिल्कुल करेक्ट है, बढ़िया क्वेश्चन है, याद रखना। Next, membranous structure found in cyanobacteria which contain pigment, pigment है तो ये एक्सटेंशन हुआ है मेम्ब्रेन का, ऐसे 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 इस तरीके से होते हैं, फ्री थैलाकॉइड या लेमली भी कहते हैं। फोर्थ इसका करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं, चारगॉफ रूल एप्लीकेबल इन कहाँ, डीएसडीएनए, डीएसडीएनए इसमें नहीं, इसमें नहीं, तो अपना फर्स्ट करेक्ट आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं, बायोमोलिक्यूल का क्वेश्चन है, select wrong statement for enzyme. बढ़िया, कोफैक्टर आर प्रोटीन पार्ट, लो भाई यही गलत हो गया। हम प्रोटीन जो पार्ट होता है ना उसे हम कहते हैं एपो एंजाइम। क्या कहते हैं? एपो एंजाइम। तो ये तो कभी नहीं होगा, कोफैक्टर नॉन प्रोटीन पार्ट होते हैं। स्पेसिफिक मेटल, हाँ ये सही है। कोफैक्टर थ्री टाइप के हैं, कौन से? ये है prosthetic group, coenzyme and metals, है ना। ये रिड्यूस करता है एक्टिवेशन एनर्जी, बिल्कुल सही है, ये भी सही है। तो रॉन्ग पूछा है ना, तो फर्स्ट करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं, identify the following structure A B and C. क्या है ये? देखो यहाँ ये ग्लिसरॉल है, तो ये आपके लिए हो गया डाइग्लिसराइड, ये मोनोग्लिसराइड और ये ट्राइग्लिसराइड है ना। तो डाई ये रहा, मोनो कहाँ रहा, ये रहा, ट्राई ये रहा, तो अपना थर्ड करेक्ट आंसर बन जाता है। That's it. Next, match the following, क्या हमें मैचिंग करनी है? ये बढ़िया है, देखो भाई एब्रिन रिसिन पिछले साल आया, लैक्टिन उससे पिछले साल आया है ना, एंथोसाइनिन की संभावना है, मॉर्फिन कोडिन की पॉसिबिलिटी है, उसी पर आपके लिए फ्रेम किया है। बिल्कुल इस क्वेश्चन को वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मान लेना इसी साल NEET के लिए, हाँ, क्योंकि सेकेंडरी मेटाबोलाइट की टेबल हर साल हमें क्वेश्चन दे रही है, है ना। तो ये कौन है? मॉर्फिन कोडिन एल्कलॉइड। ये आपका कौन है?
कॉनकैनाबेलिन लैक्टिन, ये अभी पिछले साल आए है ना। और ये आपकी ड्रग्स हो गई कुरकुमिन, हल्दी में जो पाई जाती है, है ना। देख लो ए में सी कौन सा जा रहा है, आ, मतलब वन में सी, वन में सी ये रहा, वन में सी आपका ये रहा, तो आंसर आपके यहाँ हो सकते हैं। अब आप देख लो सेकंड में डी कहाँ है, सेकंड में डी अभी भी अपन को आंसर नहीं मिला है। अब आ जाते हैं मोनोटर्पिन्स, तो टर्पिनॉइड्स ए हो गया, ये बी हो गया, है ना। तो अपने लिए करेक्ट आंसर सेकंड बन रहा है। फोर्थ में आप देख लो बी कहाँ जा रहा है, तो कौन कह रहा है बेली लैक्टिन सही है, ये गलती यहाँ भी हो गया, सेकंड करेक्ट आंसर है। याद रखना इसको, बहुत इंपॉर्टेंट है according to me. The backbone in the polynucleotide किसकी बनी होती है, ये बनी होती है फॉस्फेट और पेंटोज शुगर। ओनली पेंटोज नहीं, फॉस्फेट शुगर है, नाइट्रोजन बेस नहीं, ये है पेंटोज शुगर एंड फॉस्फेट, ये ठीक है। न्यूक्लियोसाइड नहीं होगा क्योंकि न्यूक्लियोसाइड में ही वो सब कुछ आ जाता है, तो फोर्थ इसका करेक्ट आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं, which of the ये स्ट्रक्चर ऑफ लेसिथिन आइडेंटिफाई, ये लेसिथिन का स्ट्रक्चर है, याद रखना इसको। यहाँ फॉस्फेट ग्रुप आता है और यहाँ आपके लिए नाइट्रोजन होता है। तो ये एक्स और वाई कौन है, X Y, X Y P and N, ये रहा, तो फोर्थ अपने लिए करेक्ट बन जाता है। क्लियर, एक्स वाई को ढूंढना था, बढ़िया है। Next, which of the following include as a unsaturated, unsaturated fatty acid. Unsaturated fatty acid में कौन है, एराकिडोनिक एसिड। 20 इसमें कार्बन होते हैं और उसमें कार्बोक्सिल ग्रुप भी इंक्लूड होता है। ये आपकी सैचुरेटेड है दोनों, पामेटिक और स्टीयरिक, है ना। आपकी जो पामेटिक है ना उसका क्या होता है, सी एच थ्री है ना, और सी एच टू फोर्टीन और ये सी ओ एच, ये फॉर्मूला होता है। If a double standard DNA आपको ग्वानिन दे रखी है, देखो ए प्लस जी ये प्यूरिन हो गए, साइटोसिन प्लस थायमिन, याद रखना ये 50% होते हैं, ये भी 50% होते हैं, ऐसे ऐसे कर लेना क्योंकि 100% डीएनए होता है। ग्वानिन इन्होंने दे रखा है 30%, तो लो भाई 30% हमने यहाँ रख दिया। और कैलकुलेट करना है एडेनिन को, एडेनिन कैलकुलेट करना है तो वैसे तो यहाँ से भी आ सकता है, कैसे 50% मतलब 30 को माइनस कर दो तो एडेनिन आपका ये आ गया, एडेनिन के बराबर आपका थायमिन होता है, तो 20% ये हो गया, 30% आपके लिए ये हो गया, 100% हो गया। इस टाइप के क्वेश्चन बहुत आ रहे हैं, याद रखना।
चारगॉफ का रूल से बहुत आते हैं। ब्रांच्ड पॉलीमर ऑफ ग्लूकोज, ये एनसीईआरटी में अपने में दे ही रखे हैं पॉलीसेकेराइड के रूप में। आपकी ये इस तरीके से ब्रांच्ड स्ट्रक्चर हमें नजर आते हैं। ये ग्लाइकोजन है ना, ऐसे तो स्टार्च भी है, सेलुलोज नहीं है, अनब्रांच्ड माना जाता है। बोथ फर्स्ट एंड सेकंड हो नहीं सकता, तो अपने लिए क्या है, ब्रांच्ड पॉलीमर फर्स्ट सेकंड, हाँ तो फोर्थ करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं, cholesterol is a biomolecule following, किसका है वो, लिपिड, ये याद रखना है इसको, कोलेस्ट्रॉल लिपिड में आता है। Following enzyme activate by Z, बढ़िया एंजाइम वाले हिस्से में है, मेटल में जहां पढ़ा गया कार्बोक्सीपेप्टाइडेज, थर्ड इसका करेक्ट आंसर बनता है। Following include as a secondary protein, secondary protein में आप एनसीईआरटी में जाके देखना, दोनों हैं, फर्स्ट सेकंड करेक्ट आंसर है, फोर्थ इसका बढ़िया आंसर बनता है। Next, which of the following, देखो मेरा ऐसा मानना है कि ये एनसीईआरटी ने नए डायग्राम ऐड किए हैं, क्वेश्चन बना सकते हैं वो लोग। तो which of the following protein represent following diagram, दिए गए चित्र द्वारा निम्न प्रोटीन संरचना प्रदर्शित किया जाता है। तो ये क्वार्टनरी प्रोटीन है, हीमोग्लोबिन का स्ट्रक्चर है। देखो याद रखना है, एक्चुअली होता क्या है, कहा जाता है क्वार्टनरी का मतलब क्या होता है, एक से ज्यादा टर्सरी प्रोटीन जब एक प्रोस्थेटिक ग्रुप से जुड़ी होती है, तो यहाँ एक प्रोस्थेटिक ग्रुप है और उससे आपकी alpha, alpha dash, beta, beta dash, ये आपकी टर्सरी प्रोटीन है और ये सब जुड़ी है, इसलिए क्वार्टनरी है। फोर्थ अपने लिए करेक्ट आंसर बनता है। ओके, उम्मीद करते हैं आपको ये सारी बातें समझ में आई होंगी, आपने बहुत एंजॉय किया होगा। ठीक है, आपके डाउट क्लैरिफाई होंगे। Okay, thank you.